वीडियो में आपसे शेयर करूंगी फिटकड़ी के बेशोमार्फ हो वाय जिनसे कभी आप वाकिफ ही नहीं थे तो वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे में रिक्वेस्ट है कि आप चैनल पर नियू है अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें साथ में बेल की आइकन को प्रैस कर दीजिएगा तो जी हम बात करें थे फिटकड़ी की फिटकड़ी के नाम से कौन नहीं वाकिफ ये सब के घरों में ही आलमोस होती है लेकिन सम टाइम क्या होता है पड़ी पड़ी हराब हो चाती हम इसको फ możnaगी नहीं करेंगे क्योंकि इसमें इतनी ज्यादा क्वालिटीज एक्सके बेशक गांगा हम अगर हम बात करें तो इसके लिहास भी बहुत सी क्वालिटीज हैं U कि मैं इसने क्वालिज और एकस्टर्नल हम इसको यूज कर सकते हैं डिपरिंट ऄर से और इसके इस्तमाल से बेशुमार फॉफाइट जो हम हासिल कर सकते हैं सबसे पहले जो इसका फाइदा मैं आपसे डिसक्स करूंगी इनके फिट्कडी को हम यूज़ कर सकते हैं अगर आपको कहीं भी चोट लगी है लाइक आपको चोट लगी है जहम हो गया जहम से खून नहीं रुक रहा तो आप फिट्कडी को उसके उपर रब करेंगे या फिट्कडी को पानी मिक्स करके उस पानी के साथ अपने उस जहम वाले एरिया को आप वाश कर लेंगे जलदा आराम आजाएगा आपके वह चाले उस जहम है वह बहुत ही जल्दी ठीक हो जाएंगे और उसके बाद फिटकरी की किसी भी पीस को लेकर जो चुबने वाला ना हो अपनी skyn के ऊपर रब करें और आपकी skyn जो है इससे टाइ होगी आपके open pores जो है वो close होंगे और इसके साथ साथ आपकी skyn जो है उसके उपर बहुत जल्दी aging signs नहीं आएंगे लाइक आपको fine lines हो हैं वो बहुत ही late होंगी अगर आपको aging sign already है तो उनसे भी आपको काफी relief मिलेगा तो आपने simply अपने skin को wet करके उसके उपर फिटकडी को massage करना है इसको rub करना है इस तरहां फिटकडी के use से आपकी skin जो है उसके pores हैं वो close हो जाएंगे और आपकी skin जो है fresh and जाता है like आपको बहुत ज्यादा excessive oil हो जाता है यह फिर आपकी fine lines है बहुत ज्यादा clear होना लग जाती है तो आप make up करने से पहले फिटकडी के powder को पानी मिक्स करके उसके अगर face wash कर लेंगे और उसके बाद make up करेंगे तो आपका जो make up है वो long time के लिए आपके face के ओपर stay क करेंगा मेरी ऐसी बहने जो किचन में काम करती है और आपको पता है किचन में काम करने के बाद हमें बहुत जादा पसीना आता है पसीने को बार बार हम face से जब साफ करते हैं तो उस तरह हमारी skin के ओपर excessive oil reduce होना शुरू हो जाता है इस तरह भी आप अगर फिटकडी को use करे तो आपका वह excessive oil राज हो पहना हो जाएगा और अगर आपकी बाड़ी पर बहुत ज़्यादा पसीना आया है और अपकी अंडराम्स में से स्मेल आना शुरू हो गई है या पिर आपके पौव में से स्मेल आना शुरू हो गई है लाइक आप बंचुता पहन रहे हैं पाओं जो यूज होता है उसमें आपस वाटर में एंड पे आपने फिट्कडी को एड कर लेना है इसके दो तीन चमच आपने मिक्स कर लेने हैं और आपने पानी की एक जो धार है वो अपनी सारी बॉड़ी से गुजार लेनी है अपने इसके साथ अपने पाउं भी वाश कर लेने है और पूरी बॉड़ी को भी वाश करना है तो आप देखेंगे कि दो तीन दफा के इस्तमाल से ही आपकी बॉड़ी में से और आपके पाउं में से वो जो स्मेल आ रही थी वो खतम हो जाएगी फिटकरी का जो नेक्स बेनिफिट है वो यह है कि अगर आपके गम्स जो है वो ब्लीडिंग गम्स है यानि उन में से बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग हो रही है आप ना तो ब्रश कर सकते हैं ना ठीक से खाना खा सकते हैं क्योंकि आपके दांतों में से बहुत ज़्यादा आप वीक में 2-3 दका ये गर और तो इन्शाला आपका गम ब्लीडिंग का जो प्राबलम है वो बिल्कूल हतम हो जाएगा इसका जो नेक्स पैनिफिट है वो ये है कि अगर आपकी सकीडिय के किसी भी एरिया के ओपर फेसिकी अरिया के ओपर पिंपल्स हो गया है तीन चार दफ़ आप उसको रप करेंगे तो आपका वो जो एरिया है वहां से पिंपल्ज है वो आई साइसता रिमूव होना शुरू हो जाएगा क्योंके फिटकडी में नेचरल तोर पर बैक्टेरियल प्रापरटीज होती है यह किसी किसम के भी बैक्टेरिया इसको खतम करती है इसलिए आपने इसको अपने पिंपल के ट्रीटमेंट के लिए भी यूज करना है आज की वीडियो की सबसे एहम और जरूरी जो टिप है फिटकडी का यूज है वो है हमारे हेर की रिडक्शन या हमारे हेर रिमूवल तो जैसा कि हम लड़कियों का आज सकल सबसे बड़ा प्रॉबलम यह है कि हमारे फेस्टूप पर बाल आ जाते हैं जिनको हम अन्वारंटिड हेर कहते हैं वो समुटाइम हमारे अपलिप्स पे आपया जाते हैं। समुटाइम हमारे वो चिंद के अरिया पे आज आते हैं। जिनको हम बार बार वैक्स करते हैं या फिर हम variety तरीके से थर्डिंग व्म्मेरा से हम उनकालते हैं तो उनकी जो प्रोडक्शन होती है वो और ज्यादा बढ़ जाती है लेकिन अगर आप फिर्टिडी का यूज़ करते हैं अपनी बिफोर वैक्स और आफ्टर वैक्स तो उससे आपके बाल आइस्ता रेडियूस होना शुरू हो जाएंगे और फिर एक ताइम आएका कि आपके बाल जो होंगे वो बिल्कुल इस एरिया से खतम हो जाएंगे हार्मून्स की डिस्टरबंस है या फिर आपको जिनाटिक प्रॉब्लम है किसी भी बजह से आपके स्किन के ओपर फिशल खेर जो है वो आ रहे हैं या फिर आपकी बॉड़ी के किसी भी एरिया से आप बालों क इसके उपर रभ कर सकते हैं जिससे क्या होगा कि आपके आफ्टर वैक्स जब फोर्स ओपन हो जाते हैं तो प्यक्डिक आपकी स्कीन को टाइट करती है तो इस पोर को क्लोस करती है और आहसा हिस्ता आपके बालों की रोफू थोगी वर डियूज होगी और एक ताइम झाल झाल